खेसारी के घर में कांच का ग्लास टूटता है तो उसके जिम्मेदार पवन सिंह हैं। खेसारी के घर में अगर पानी कम आता है तो उसके जिम्मेदार भी पवन सिंह हैं। खेसारी के घर में अगर धूप, ठंडी और बरसात ज़्यादा होती है तो उसके भी जिम्मेदार सिर्फ पवन सिंह हैं। जी हाँ, जिस तरह से लंदन शूटिंग करने गए खेसारी लाल यादव शूटिंग कम और लाइव लाइव का खेल खेल रहे हैं, उसे देखकर तो यही लग रहा है। अब आप हमारा ये पूरा वीडियो देखिए और समझिए कि क्यों हम ऐसा कह रहे हैं। खेसारी लाल यादव की बेटी के ऊपर गाना गाया जाता है पंकज सिंह द्वारा। आपको पहले हम ये बता दें कि किसी भी बहन बेटी के ऊपर गाना गाना सरासर निंदनीय है। आपको यहाँ ये भी जानकारी दे दें कि जब खेसारी लाल यादव लाइव नहीं आए थे और पंकज सिंह का ये गाना यूट्यूब पे रिलीज़ हुआ था तो महज उसके 50 या साठ हज़ार व्यूज़ थे, लेकिन खेसारी के लाइव आने पर उसके व्यूज़ बढ़ गए हैं तकरीबन ढाई से तीन लाख। यानी खेसारी ने लाइव आकर अपनी बेटी को, या यूं कह लें कि उस सिंगर के सॉन्ग को खुद ही प्रमोशन कर दिया, खुद ही प्रमोट कर दिया कि देखो भाई देखो, मेरी बेटी के ऊपर गाना गाया गया है। अरे खेसारी लाल यादव के पास तो इतनी पावर है कि उस बंदे का गाना वो डिलीट करवा सकते थे, ये कहकर कि ये हमारे पर आपत्तिजनक, हमारे परिवार पर टिप्पणी की गई है, और वो यूट्यूब से गाना हट जाता। लेकिन खेसारी ने यहाँ आने की जहमत नहीं की, ये कदम उठाने की जहमत नहीं की। खेसारी लंदन में भले बैठे हैं, लेकिन उनका दल बल यानी कि विवेक सिंह, अखिलेश कश्यप और उनका जो टीम है वो यहीं बैठी है। उससे वो कहकर गाना डिलीट करवा सकते थे या कोई भी बड़ा एक्शन ले सकते थे, उस बंदे को जेल हो जाती या पुलिस कंप्लेंट करवा देते, कुछ ना कुछ तो करते। लेकिन लाइव आकर अपनी ही बेटी पर गाना गाए हुए युवक का आप प्रमोशन कर रहे हो, ये कहाँ की बात हो गई खेसारी जी। अब आगे बढ़ते हैं। आप ये कहते हो कि आपको फंसाया जा रहा है, आपको ट्रैप किया गया है, आपको एग्रीमेंट में जिस तरह से ट्रैप किया गया है उसके लिए भी आप पवन सिंह को जिम्मेदार ठहराते। वैसे आपने पंकज सिंह के मैटर में भी पवन सिंह को जिम्मेदार ठहराया। खैर वो मैटर तो बहुत ही अलग मैटर है, लेकिन जो ये मैटर आप बता रहे हैं कि आपको ट्रैप किया जा रहा है किसी भी तरह से कि इस इंडस्ट्री से निकलवा दिया जाए, ये फलाना और ढिमाका, ऐसा लग रहा है कि मानो कि एग्रीमेंट खुद पवन सिंह ने लिखा हो, आपके सामने टेबल पे खुद ही पवन सिंह ने रखा हो और आपने बड़े प्यार से पवन सिंह के साथ भाईचारा निभाते हुए उस एग्रीमेंट को साइन कर दिया हो और अब आप रोना रो रहे हो। भाई साहब, आपने जब एग्रीमेंट साइन किया तो एक मोटी रकम आपको मिली, तब तो किसी ने नहीं जाना।
अब एग्रीमेंट के ट्रैप में आप फंस चुके हैं। अब आप ये बताइए खेसारी लाल यादव जी, जो आपने मैनेजर हायर किए हैं वो मैनेजर को क ख ग घ भी आती है या वो सिर्फ नाम के मैनेजर हैं? अगर वो नाम के मैनेजर हैं तो उनको छुट्टी दे दीजिए। अगर उनको पढ़ना लिखना आता है तो वह आपको सीधी और सरल भाषा में बेवकूफ़ बना रहे हैं। मानते हैं आप पढ़े लिखे नहीं हैं, लेकिन विवेक सिंह तो पढ़े लिखे हैं, सोनू पांडे तो पढ़े लिखे हैं, क्या एग्रीमेंट उन्होंने नहीं पढ़ा? खैर इसे भी जाने दीजिए। आपने तो इसका तमगा भी पवन सिंह के नाम पर डाल दिया, इसके भी जिम्मेदार मानिए पवन सिंह है। लेकिन खेसारी जी, हद तो तब हो गई कि जब आप शुरुआत करते हो और फिर आपके ऊपर कुछ किया जाता है तो आपको ये लगता है कि आपके साथ जालसाजी हो रही है। आपने पवन सिंह को ताना मारा कि उनके पास औलाद नहीं है और अब आपको वो ताने चुभ गए। बल्कि चुभने तो पवन सिंह को चाहिए थे और पवन सिंह की माँ को चाहिए थे कि वो लाइव आती और रोती कि मेरे बेटे को खेसारी लाल यादव ने ऐसा किया। लेकिन आपने अपनी हदें पार की और फिर शुरू में ही हमने कहा कि आपको ताना तो आपने पवन सिंह पे मारा लेकिन चुभा आपको, इसलिए आप एक ही दिन में दो दो बार लाइव, और वो भी इंडिया की बात करते हैं, अपने देश की बात करें तो रात के तीन बजे लाइव आ जाते हैं। हाँ, ये बात और है कि लंदन में उस वक्त इतनी रात नहीं बल्कि दिन हुआ था। खैर कोई बात नहीं, हम किस पचड़े में पड़ गए, लेकिन हम आपको ये बता देते हैं कि हमेशा किसी भी चीज़ का एक पहलू मत देखिए, दोनों पहलू देखिए। आप अगर इन दोनों पहलुओं को देखेंगे तो यहाँ कहीं न कहीं गलती आपको खेसारी लाल यादव की ज़रूर नज़र आएगी।